बात करेंगे इस बेदी बड़ी खबर की जानेंगे आखिर क्या बोले महेंदर सिंग धोनी लेकिन दोस्तो हार और जीत से अलग ये दिया बीट मैं रोश्यमा की इस बेदी शांदर प्रदिशन से खुश है तो वीड़ो को दिल से लाइक करना नहीं भूलिएगा दोसरे एक्सकिम सब जानते हैं इस समय भारत और बांगलादेश की बीस तीन ओडिया ये मुकाबलों की सीरीज खेली जा रही है इस सीरीज का पहला मुकाबला टीम इडिया ने गवा दिया था दूसरा मुकाबला जीतना टीम इडिया के लिए बेदी जरूरी था कुछ उस तरीके से ही रोमा जख होगे ये मुकाबला और टीम इडिया की अंतिम गेंद पर हार कुई जियों दोस्तों हिट मैं डूश्मा चोटिल होने के बावजू जिस तरह से बल्ले बाजी करते हुए ना जरा उसने करोडों दिलों को जीत लिया इस मैच के लिए बांगला देश टीम ने पहले टॉस दीता और गेंद बाजी करने के लिए भारते टीम को अमंत्रित किया बांगला देश टीम ने पहले बले बाजी किया लगाता छे बड़ी सफलता भारते गेंद बाजों ने ले ली थी लेकिन साथवे विकेट के लिए एक बड़ी साजधारी मेहमुदुला और साती मेंदी हसन के बीच हुई सद्के साजधारी से टीम इंडिया ने इस मैच का रुख पलट ही दिया था क्योंकि टीम इंडिया संगर्श करती हुई नजराई विकेट्स नहीं ले पाई मेहमुदुला ने 77 तो वही मेंदी हसन ने 100 रन का योगदान दिया टीम बंगलादेश ने 50 आवर में 7 विकेट्स के नुकसान पर 271 रन बनाकर 272 रन का टागिट भारते टीम के सामने रखा टीम इंडा की और से हिटमेन लुशमा ने आपनिंग की शुआत नहीं की क्योंकि शाकीब अलहसन का कैच लपकने के चलते हिटमेन लुशमा चोटिक हो गए थे जिसके बाद उन्हें अस्पताल भी ले जाया गया लेकिन इसके बाबजूद उन्हें इस मैच में बल्लेबाजी में योगदान दिया विराट कोरी और शिकर धवन ने आपनिंग की जिम्मेदारी उठाई थी इस तरीके से दौने आपनिर बल्लेबाज फ्लॉप हुए स्रेश अयर ने हाला की एट्टी टू रन का योगदान दिया अक्षर पटेल ने भी 56 रन की पारी खेली लेकिन फ्रेश अयर और अक्षर पटेल के आउट होने के बाद मुकाबला फिर से फस गया अंतिमें जाकर हिटमें नोश्मा को मुकाबल में आना ही पड़ा जब बल्लेबाजी करम पूरी तरह से आउट हो गया था उस वक्त आये हिटमें नोश्मा नितावरत और अंदाज में बल्लेबाजी का नजारा पेश किया 28 गेंदों पर 51 रन ठोक दिये 5 खतरनाक चग के और 3 चोक के इनके बल्ले से निकले अंतिम के आउबर में टीम इंडा को जीत के लिए 20 रन की दरकार थी उस वक्त इनके नोश्मा ने लगातर 2 चोक के छोक दिये 30 गेंद पर कोई रन नहीं मिला इसके बाद 4 गेंद पर हिटमें नोश्मा ने छका ठोका अब अंतिम की गेंद पर टीम को जीत के लिए 1 गेंद पर 6 रन की दरकार थी लेकिन Hitman Rushama एक बड़ा शॉट अंतिम की गेंद पर ठोक नहीं पाए जिसकी चलते 5 रन से इस मैच को बांगला देश ने जीता हाला कि दोस्तों जिस तरह से Hitman Rushama ने बल्लेबाजी का नजरा पेश के उसने करोडो दिलों को जीत लिया इसके ओपर काफी बड़ी बात बोलते हैं नजरा है महेंदर सिंग धोनी महेंदर सिंग धोनी ने Hitman Rushama की तारीफ करते हुए कहा कि मुझे काफी दुख हुआ कि आपको भी आज बल्लेबाजी के लिए उतरना पड़ा खुल से लत्पत हाथ को लेकर आप बल्लेबाजी करने उतरे ये वाकई में शांदर है जिस तरीके से टीम इंडा को बचाने के लिए आपने लंबे-लंबे शॉर्ट्स खिल उसकी जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम शायद आज भारती टीम की जीतना हुई हो लेकिन इस पारी को तो बर्सों सक याद रखा जाएगा इसके साथी महेंदर सिंग धोने ने कहा कि टीम इंडा की गिनबाजी पूरी तरह से फ्लॉप रही जिस वक्त आपको दरकार होती है विकेट्स देने की उस वक्त आप धीले हो जाते हैं जिसके चलते टीम इंडिया को विकेट्स नहीं मिलता और भांगरादेश हावी होता है